नमस्कार दोस्तों मैं हूँ नीरज और आप देख रहे हैं ग्रो माइन डिटी चानल एक बर फिर उपस्तित हूँ आपके समग से खाज जानकारी के साथ और आज जिस बिजनेस की दोस्त आपको जानकारी मिलने वाली है इसके विशे में जब रंजीत सर जो एसब इंजिनियरिंग के ओनर हैं जहां पर मैं वीडियो बना रहा हूं उन्ह हमारे दसों को भी जाना जोरी है हमारे दसों को बताएंगे मैं आते हैं तो आपको एस्वी इंजिनियरिंग का बोर्ड नजर आ जाएगा आज के वीडियो में जिस बिजनेस की जनकारी हमारे दसों को मिलेगी उसके विशे में आपने बताया कि अगर कोई व्यक्ति इस बिजनेस को शुरू करेगा अपने घर पर तो पैसे उनके पास आएंगे नहीं बरसेंगे तो कैसे बरसेंगे और कौन सा बिजनेस है सारी जनकारी हमाल दरसों को दीजिए सर्क देखें दोस्तों जैसा कि सर बता रहे हैं इनको मैं बुलाया था कि आप आईए और आप हमारे यहां करके एक ऐसा बिजनेस आडिया के बारे में बताईए जो कि काफी लोगों को इंतजार होगा इस बिजनेस आडिया के बारे में कि आखीर एक प्रोड़क्ट बनता कैसे है और इसमें कौन-कौन सी मशीने यूज होती है और इस प्रोड़क्त को बना करके हम कितना पैसा कमाएंगे और इस प्रोड़क्त का यूज कहां कहां होता है सारी इसमें रॉव मेटरियल क्या क्या लगता है रॉव मेटरियल कहां से मिलेगा तो दोस्तो मैं आपको बता दे रह सबसे पहले सर जो मशीन का यूज होता है इसमें सारा रॉव मेटेरियल जो होता है mix किया जाता है उसके बाद second machine होता है जो a screening machine होता है या के मिल मशिन अगर कि सी को और ज्यादा बल्क में क्वालिटी चाईए या प्रोडक्शन चागflower तो के मशीन ले सकते हैं यह जो मशीन है सार यह हमारे दर्सक iedereen है वहां प्रोडक्शन के अनुसार हम लोग मिक्सर मशीन बना करके देते हैं और पीसे जो आपके ज़स्ट मशीन है जो पतार्त मिला जाते हैं मिलाए जाता है क्या काम है चाने का होता है इस मशीन में आप माल डालेंगे तो आपका जो फाइन प्रोड़क्ट है वह एक तरप च्छान के निकल जाएगा एक तरफ जो गुल्टी-गुल्टी बन जाता है, जो माल मिक्स करने के बार, गुल्टी-गुल्टी आपको दूसरे तरफ निकाल देगा तिसरी कौन सी मशीन है सर तिसरी मशीन होती है पैकिंग करने की वा सिंग पावड़र मे किंग बिजने से को शुरू करें लिए तीन मशीन की आविशक्ता होती है और सभव है आपके मसीनों का फिर बिल्कुल अंबार लगा हुआ है तो एक संसिप्त परचे पूरे सारे जो भी मसीन आप बनाते हैं उसका हमारे देखा रहे हैं अगर बत्ती बनाने की है नोटुबूक बनाने की है कील बनाने की मशीन अप देकर रहweg सामने में कील बनाने की मशीन है सारा मशीम आपको मिल जैगा सारा रॉव मैटरियल भी मिल जाएग आप देख सकते हैंसर कि आपने बता injured मैंसीन में मिक्सिंग होता है जितने तरह के अव्यव इसमें मिलाए जाते हैं मिश्रण में तो उसकी जानकारी कहां से मिलेगी आप वो अव्यव कहां से मिलेंगे हमारे यहां से सारा रो मेटरियल मिल जाएगा जैसा कि आप देख रहे हैं सारा रो मेटरियल हमारे पास स्टॉक में पड़ा होता है और और जैसे जैसे क्वालिटी आपको हाई करना होगा उसका भी हमारा फर्मूला होता है हमारे जो स्टार्टिंग प्राइस होता सरफ बनाने का ओ अठारा रुपया में आपको मेडियम क्वालिटी की आपको सरफ तयार हो जागी जो मार्केट में 35-40 रुपय किलो बिखती है में 100 रुपय में 2-3 किलो जो मिलता है ठेला वगर पर या छोटा मोड़ा इस्ट्रोल आकर लोगों बेशते हैं तो वह वाली मातर अठार रुपय या 20 रुपय किलो रेडियो तयार हो जागी 17-18 रुपय में जो ब्रानेट कंपनिया मार्केट में सरफ बेशती है तो वह कितने में रेडि हो जाएगा 22-23 रुपया में आपको एक किलो माल तयार करके हम दे देंगे इतनी बचत होती है इसलिए तो आप बोले जैसा कि पैसा आपके पास पैसा कैसे आएगा जब आपका सस्ते में माल तयार होगा और महंगा में माल बिकेगा तभी तो आपक सब्कीकिनर के Dreamh totally कितनी चाने वह जैने कर दिए दक कर देखार है वैंतार विजिए थाने योडी च Yourself का में इस नहीं हमारे को दे रहे हैं और आपने इस बिजिए में कैसे मुनाथ कमाएग आध सकता है kit इस विजीनेस को कैसे कर्मात में ने सब्सक्राइब तो?" प्रू किया जा सकता है बिल्कुल आसान सब्दों में आपने बताया और समझ में आ गया होगा एक और सवाल है कि मार्केटिंग कैसे करेंगे लोग मार्केटिंग सर इसका बहुत ही काफी इजली मार्केटिंग है क्योंकि हर घर में यूज होने वाला प्रोडक्ट है इस प्रो ज़ शुरु आहत जब योगति करेंगे सब्सक्राइब के पास जगा लगब को स्टार्ट कर सकते अब के खपद के नहंificación अगर आपके पास लोठ है घर की बिजली तो आप उससे भी चला सकते हैं आगर एक किलो बाट का आपके घर में लोड है तो एक किलो बाट और लोड बढ़ा लिजे उससे आप चला सकते हैं सिंगल फेच की मशीन होती है बैंड शिलर तो काफी चोटी मशीन है वो तो जितना बल्ब आपके जलेगा किसी कहा में मोटर लगा हुआ तो कितने कि मोटर इसमें लगते हैं दोनों में दोनों में परिशिरी कितनी है चार सो किलो एक घंटे का सबसे चोटी यूनिट सबसे चोटी जो स्टार्टिंग हमारे मशीन का होता है चार सो खेल जी आठ घंटे में वासिंग पाउडर का निर्मान कर सकते लो यह करके देदेगा अगर आपके पास बजट है पाउच शपवाने का तो आप हमारे आँ से मशीन खरीते हैं तो हम आपको पाउच वाले से कॉंटेक्ट करा देते हैं वह आपको प्रिंट करके आपक कॉंपनी का रेजिस्टेशन होता है वह हमारे तरफ से फिरी आफ कोस्ट होता है यह मशीन कहां का डिलीवर करवा देंगे सर इसके जनकारी देजी हमारे दसों को वर्ल्ड डिलिवरी होगी सर पूरे दुनिया में कहीं भी अगर आपके वीवर्स होंगे वह मशीन मंगवान चाहते हैं तो उनको हम पूरे दुनिया में कहीं भी भी भेज देंगे हमारे पास उसके लाइसेंस है एक साल का सर पूरा फ्री सर्विस वर्रंटी होती है पूरे पार्स का अगर एक साल के अंदर कोई खराब होता है तो हमारे तरफ से फ्री आपकोस्ट चेंज करके दिया जाएगा और एक साल के बाद पांच साल तक फ्री सर्विस दी जाएगी इंजिनियर का कोई चार्ज नहीं लिया जाता है तो कितने पैसे में इस बिजनेस की सुरुवात हो सकती है एस बिजनेस की सुरुवात लगबग आपको 98000 से सुरुवात हो जाती है हम पढ़ना से है बिहार से लेकर करके दिल्ली आये हैं तो आपके चैनल के माधियम से जो भी वीवर्स कॉल करते हैं यहां विजिट करते हैं तो उनको मैं 85 मात्र 85,000 रुपया में 2023 मार्च तक अगर बुकिंग करते हैं, तो मात्र 85,000 रुपया में मैं उनको दे दूँगा, सर. सर, क्या मशीन कोई भाई बंदू पर्चेस करेंगे, तो पहले बुकिंग कराना पड़ेगा? हाँ, मात्र 30% एडवांस पेमेंट दे करके, वो बुकिंग करवा दे, 70% जब माल उनके हाँ पहुच जाता है, तो पेमेंट करना है। एसवी इंजिनियरिंग, नियर नांगलोई रेलवे स्टेशन मैट्रो, सोनिया उस्पिटल, गुल्सन पार्क गली में आकर क्या विजिट करिए, एसवी इंजिनियरिंग का बोर्ड नजर आएगा आपको। आपने सुना दोस्तों, तो इस तरह और भी अपडेट जाड़ी रहेंगे, ग्रोमा इंडियाटिव चैनल पर तो बने रहेगा मेरे साथ तब तक के लिए।